नमस्कार दोस्तों, विनेश फोगाट जो हमारे देश की शान है, एक बड़ी शानदार खिलाड़ी हैं, ओलंपिक में हमें पदक दिला चुकी हैं। वो विनेश फोगाट कहती हैं, यदि प्रधानमंत्री इतने इतने घंटे काम करते हैं तो पाँच मिनट लगा के, अपनी ज़िंदगी के कीमती पाँच मिनट लगा के, उस गंदे आदमी का के बयान जो उसने मीडिया में दिए हैं और जगह दिए हैं, उन्हीं को देख लें, उन्हीं की समीक्षा कर लें, तो शायद उन्हें पता चल जाए कि वो किसके साथ खड़े हैं। बहुत बड़ी बात कही कि किसके साथ खड़े हैं। हाँ, आज साथ खड़े होने का बहुत बड़ा मतलब है। आप जिसके साथ खड़े हैं वो बृजभूषण शरण सिंह यौन उत्पीड़न का चार्ज शीटेड व्यक्ति है, चार्ज शीटेड, अदालत में चार्जशीट दाखिल है। आप खड़े हैं उन लोगों के साथ जो रेप करते हैं, आप खड़े हैं उन लोगों के साथ जो पूंजीवाद के लिए, क्रोनी कैपिटल के लिए किस तरीके से इस देश को निचोड़ रहे हैं, मार रहे हैं, इस देश के आम आदमी को मार रहे हैं, और उसका नतीजा क्या होता है? आपने जो हालात किए हैं उनसे तबाही की हालत है। बावजूद इसके आप लोगों को इतना डरा रहे हैं, धमका रहे हैं और धर्म के नाम पे नफरत फैला रहे हैं कि आपकी सत्ता बची रहे। आप सत्ता के लिए किस हद तक गिर सकते हैं, यह पूरा देश देख रहा है। तो narendra modi की इन हरकतों से हम सब रूबरू हैं। आज फिर उनके भारतीय जनता पार्टी के Twitter हैंडल से, ऑफिशियल Twitter हैंडल से वह झूठा बयान, जो कि बयान कभी भी नहीं पूरा दिखाया जाता है, इसलिए लिख करके उन्होंने डाला कि राहुल गांधी आलू से सोना बनाते हैं, जबकि वास्तविकता यह है कि राहुल गांधी ने गुजरात में चुनावी सभा में जो भाषण दिया था, जिसमें यह बात कही थी, उसमें तीन बार उन्होंने रिपीट करके कहा था, ये मेरे शब्द नहीं है, ये narendra modi के शब्द है, प्रधानमंत्री narendra modi के शब्द है। उन्होंने कहा था। और narendra modi का वो हाथरस का बयान आप सुन लीजिए, जिसमें वो ये कह रहे हैं कि कैसे आपका ये आलू जो है, हम वो क्लस्टर बनाएँगे कि आपका आलू सोना उगलेगा।
उसी को राहुल गांधी ने चुनावी लहजे में कहा। अब आप समझिए कितना झूठ फैलाते हैं। यानी झूठ की फैक्ट्री का नाम भारतीय जनता पार्टी है, मक्कारी की फैक्ट्री का नाम भारतीय जनता पार्टी है, उसके नेता है। ये हम देख रहे हैं इसी मक्कारी के दौर में। जब हम तमाम सारी चीजों की बात करते हैं तो आप देखिए किस तरह के हाल आते हैं। narendra modi ने कहा था मेक इन इंडिया, फेल हो गया, फ्लॉप रहा। और सांसद आदर्श ग्राम योजना, याद करिए, गांव को गोद लेने की, फ्लॉप हो गई। गंगा सफाई योजना फ्लॉप हो गई। आज गंगा इतनी प्रदूषित है जितनी कभी नहीं थी। स्मार्ट सिटी योजना आप देख रहे हैं, लूट मची हुई है, लूट। और हुआ क्या? नथिंग। इसके बाद में स्किल इंडिया, हमने पूरे देश ने देखा कैसे फ्लॉप हुई और उसके नाम पे कितनी लूट हुई है। इसके बाद बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना, बेटियों से सबसे ज्यादा रेप, सबसे ज्यादा उनकी शिक्षा की बर्बादी narendra modi के शासनकाल में हुई। फिर क्या कहेंगे? इसी तरीके से पीएम मुद्रा योजना फ्लॉप रही। ये चंद सारी योजनाएं अब रोज गारंटी देते हैं, अब उन गारंटियों की क्या बताएं। ऐसी स्थिति में वो जननायक लगता है जो इनका जवाब देता है। हमारे बुजुर्ग बहुत समझदार थे और उन्होंने इसीलिए इन्हें इतने लंबे समय तक सत्ता में नहीं आने दिया था, लेकिन हमारी मूर्खता ने उन्हें सत्ता प्रदान की। और जब सत्ता प्रदान की तो आप सोचिए कि वो किस तरीके से लोकतंत्र का नष्ट कर रहे हैं, किस तरीके से देश की न्याय व्यवस्था खत्म कर रहे हैं, किस तरीके से सामाजिक समरसता को खत्म कर रहे हैं, किस तरह से देश के अंदर आर्थिक विषमता की स्थिति पैदा कर रहे हैं। और इससे हो क्या रहा है? इससे इस देश में बेरोजगारी पनप रही है, इस देश में जरायम अपराध पनप रहे हैं, इस देश के अंदर एक दूसरे को मारकर खा जाने जैसे हालात पैदा हो, मणिपुर जैसे हालात हैं, नूह जैसे हालात हैं, और न जाने क्या क्या है। और इस देश में वह स्थिति आ गई है कि बेटियां अपनी आबरू बचाती घूम रही।
हालात बद से बदतर हैं। और जब ये हालात हों तब हमें समझ आता है कि कैसे हो। 1100 किलोमीटर चंपारण से पैदल चलकर तमाम युवा, जो तथाकथित अग्निवीर कह दीजिए, कुछ कह दीजिए, वो पैदल चलकर दिल्ली आते हैं प्रदर्शन करते हुए कि साहब सुन लो हमारी, ये आप जो योजनाएँ लेके आए हैं अग्निवीर टाइप की, इनसे युवाओं का भविष्य बर्बाद हो रहा है, इसे बर्बादी से बचाइए। भारतीय जनता पार्टी का तो कोई नेता नहीं जाता, मिलता भी नहीं है, न रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, जिनकी एक इज्जत होती थी, उन्होंने अपनी इज्जत खो दी है मोदी के चक्कर में। अमित शाह से तो आप कल्पना नहीं कर सकते हैं, तड़ी पार की तमाम सारी कहानियाँ हैं। और narendra modi जुमलों के बादशाह हैं, तो उनसे आप क्या उम्मीद करेंगे? तो फिर बचा कौन? कोई नहीं। ऐसी स्थिति में राहुल गांधी उनके बीच जाते हैं, उनके दर्द को समझते हैं, सुनते हैं और कहते हैं कि हम इसकी लड़ाई लड़ेंगे, हम आपको इंसाफ दिलाएँगे, मगर उसके लिए हमें सत्ता चाहिए। मुझे नहीं चाहिए, मुझे सत्ता की भूख नहीं। आप वो सत्ता उनको दीजिए जो आपकी बात करते हैं, जो आपको हक देने की बात करते हैं, आपको न्याय देने की बात करते हैं, आपको सामाजिक दायरे में एक सहिष्णुता के साथ रहना सिखाते हैं, नफरत नहीं। यह राहुल गांधी। राहुल गांधी आज सुबह अचानक हरियाणा के झज्जर में एक गाँव में जहाँ पर आर्य, आर्या जो है अखाड़ा था, वहाँ पहुँच जाते हैं। हरियाणा के नेताओं को इसकी खबर नहीं लगती है, न दीपेंद्र हुड्डा को, न भूपेंद्र सिंह हुड्डा को, जबकि उनका अपना इलाका है। और अचानक राहुल गांधी पहुँचे होते हैं और वहाँ पर बजरंग पुनिया समेत तमाम सारे लोग अपनी प्रैक्टिस कर रहे होते हैं। राहुल गांधी उनके साथ जाते हैं, उनके साथ में उनको समझते हैं, उनके साथ वर्जिश करते हैं और उनके साथ में वर्जिश करने के बाद कहते हैं चलिए आपके साथ में हम भी दो दो हाथ आजमाइश करें। और जब वो आजमाते हैं तो narendra modi की तरह से फिक्स्ड मैच नहीं खेलते हैं, बजरंग पुनिया उन्हें गिरा देते हैं और वो वास्तव में जो जैसे होता है खेल, उस खेल भावना से खेल। ये फोटो जीवी होते, इवेंट जीवी होते तो साहब मीडिया को बुला के ले गए होते, तमाम सारे उनको लेके गए होते, उसकी बजाय वो गए और उनके साथ में उसी तरीके से किया, गिरना मंजूर किया। ब्लैक बेल्ट है राहुल गांधी, बड़ा मुश्किल पड़ा, बजरंग पुनिया बताते हैं कि बड़ा मुश्किल पड़ा उन्हें गिराना, लेकिन हम पहलवान हैं अखाड़े के, राहुल गांधी ब्लैक बेल्ट हैं, तो जिस चीज में वो ब्लैक बेल्ट है उसमें हम भले हार जाएं, लेकिन अखाड़े के दांव में तो हम ही जीतेंगे। तो यह स्थिति होती है, यह एक सच की पहचान होती है कि झूठा छद्म चेहरा नहीं दिखाते कि कभी हम सरदार बन गए, कभी हम ईसाई बन गए, कभी हम पहाड़ी बन गए, कभी आदिवासी बन गए, कभी कुछ और बन गए। तो ये ड्रामे नहीं है, वास्तविकता है। यही राहुल गांधी की पहचान। तो इस पहचान के साथ वो उनके दर्द को समझते हैं, उनके साथ वैसे ही जमीन में बैठ करके सामान्य अर्थों में वैसे ही उनके साथ में खाना खाते हैं और तमाम चर्चाएं करते हैं। वो सब करके उनकी चीजों को समझ के कैसे बेटियों के साथ जो हुआ सारी चीजों पे उनसे चर्चा करते हैं और खेल को कैसे बढ़ाया जा सकता है, खिलाड़ियों को न्याय कैसे दिया जा सकता है, इन सब पे चर्चा करते हैं। यही राहुल गांधी की खूबी है। वो जब हरमिंदर साहब जाते हैं तो वहां भी वो मीडिया को नहीं ले जाते, अकेले जाते हैं और वहां पर किसी नेता को नहीं ले जाते, उनके साथ सेवा करते हैं और तीन दिन तक सेवा करते हैं, कोई अपने नेता को नहीं आने देते। यह राहुल गांधी, यह राहुल गांधी है कि जब वो एक मोटर मैकेनिक के यहां जाते हैं तो उसके साथ भी उसी तरीके से सारी चीजें समझते हैं, करते हैं। और वो फर्नीचर मार्केट जाते हैं तो फर्नीचर के कारोबारियों के साथ उसी तरीके से मिलते हैं और सब कुछ करते हैं, कैमरामैन के साथ नहीं। और उसके बाद में जब राहुल गांधी सब्जी मंडी जाते हैं तो किस वहां पर जाके सब्जी विक्रेताओं के हाल को समझते हैं, उनसे मिलते हैं उनको। जब वो किसानों के बीच जाते हैं तो किसानों के बीच भी जाकर वो उसी तरीके से उनके साथ में काम करके हर चीज समझते हैं। तो प्रैक्टिकली भी देखते हैं और वैसे देखते हैं। और वही राहुल गांधी जब ट्रकर्स के साथ जाते हैं तो आप सोचिए ट्रक की यात्रा के दौरान वो उसको समझते हैं और उसकी तुलना करते हैं अमेरिका के ट्रकर्स, और उसका नतीजा भी मिलता है।
इसी तरीके से राहुल गांधी बेटियों के पास जाते हैं और उनको समझते हैं कि बेटियों के लिए क्या करना चाहिए, उनके स्कूल जाकर के उनके साथ पूरी चीजें चर्चा कर, उनके दर्द को, उनकी पीड़ा को समझते हैं। वो राहुल गांधी जब सिविल सर्विसेज की तैयारी करने वाले युवाओं के पास जाते हैं तो उनके साथ उनके स्तर की चर्चा करते हैं। और इतना सब करने वाला वो राहुल गांधी जब कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी जाता है, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी जाता है, येल यूनिवर्सिटी जाता है और दुनिया की तमाम यूनिवर्सिटीज में जाता है तो उस स्तर की बात करता है, उसको समझता है और उन सबको समझकर इस देश के लोगों के साथ में पैदल भारत जोड़ो यात्रा करता है साढ़े चार हजार किलोमीटर। साढ़े चार हजार किलोमीटर में हर वर्ग, हर जाति, हर धर्म, हर क्षेत्र के लोगों के साथ इंटरेक्ट होता है और उन्हें समझता है। वही राहुल गांधी। अब उससे जो निष्कर्ष निकालता है वो निकालता है कि हिंदुस्तान की तीन बड़ी समस्या, एक सामाजिक न्याय की समस्या है, दूसरी आर्थिक विषमता की समस्या है, उसका संकट है, और तीसरी जिस तरीके से राजनीतिक तानाशाही चल रही है और उससे लोगों के हक मारे जा रहे हैं, उसकी समस्या है। तो इन सबसे लड़ना है और इन सबको इंसाफ दिलाना है। और इस इंसाफ के लिए राहुल गांधी ने फैसला किया कि जो सबकी मांग है उस मांग के अनुरूप अब भारत न्याय यात्रा निकलेगी और वो न्याय यात्रा उस मणिपुर से शुरू होगी जहां पे सैकड़ों युवा मार दिए गए, नफरत की आग में मार दिए गए, जहां लड़कियों की नग्न परेड कराई गई, जहां पर और न जाने क्या-क्या अपराध हुए। आठ महीने से वो मणिपुर सुलग रहा है, चल रहा है, उसको कोई इंसाफ नहीं दिया गया। और उस नाइंसाफी के खिलाफ वहीं से न्याय की यात्रा शुरू, और वो न्याय की यात्रा वहां से होते हुए चौदह राज्यों को होते हुए, गुजरात से होते हुए, uttar pradesh से होते हुए वो मुंबई में आके खत्म होगी। उस मुंबई में जिसे देश की आर्थिक राजधानी कहा जाता है, जहां पर सबके साथ में कैसे जोड़ने का किस्सा। तो राहुल गांधी की यह यात्रा जो चौदह जनवरी से शुरू होगी और मार्च में आके खत्म होगी, यह यात्रा वास्तव में सामान्य यात्रा नहीं है। यह यात्रा फिर से लोगों को जगाने के लिए है कि आपके साथ जो हो रहा है उसमें कैसे इंसाफ मिलेगा, कैसे लड़ा जाएगा।
कैसे क्या करना है, इसके लिए आपको भी सोचना है, हमें भी सोचना है। हमें ड्रामे नहीं करने। तो उस यात्रा की कड़ी है, उसी यात्रा की कड़ी में छोटी छोटी यात्राएं हो रही हैं। uttar pradesh में यूपी जोड़ो यात्रा चल रही है, जो मुरादाबाद पहुंची अजय राय के नेतृत्व में, और धीरे धीरे यह यात्रा जो चंद लोगों के साथ शुरू हुई थी, आज एक बड़ी यात्रा में धीरे धीरे तब्दील हो रही है। लोग निकल रहे हैं, समझ रहे हैं, मिल रहे हैं। कोई बड़ा नेता नहीं, लेकिन लोग साथ। तो वह करने की, इसको लेकर के पूरी प्लानिंग की गई है और उस प्लानिंग को समझने की जरूरत है, जिससे अग्निवीरों को भी इंसाफ मिले, युवाओं को भी इंसाफ मिले, बेटियों को भी इंसाफ मिले और कामगारों को भी इंसाफ मिले, हर जाति हर धर्म के लोगों को इंसाफ मिले और यौन शोषकों को उसकी सजा सुनाई जाए। ये तानाशाही से जो राज स्थापित किया गया है, लोकतंत्र को खत्म करने की कोशिश हो रही है या खत्म कर दिया गया है, जो भी कह सकते हैं, उसको कैसे फिर से एक सच्चे लोकतंत्र के रूप में स्थापित किया जाए, किसी नफरत के में नहीं। यह नहीं कि हमें बदला लेना, यह है कि हमें इंसाफ देना है, इंसाफ की लड़ाई की। अब इस इंसाफ की लड़ाई में बहुत से सवाल हैं, बहुत से जवाब हैं, क्योंकि भारत आज जिस स्थिति में है, चंद पूंजीपतियों के हाथ में पूरा देश और सरकार खेल रही है, प्रधानमंत्री स्वयं उसके नौकर बने हुए हैं, और इस तरह के जब हालात हों तो आप समझ सकते हैं। इन सबको जब समझेंगे तब आप जानेंगे कि देश कैसे चल रहा है। इसलिए जरूरत है कि हमें देश को जोड़ना है और देश को जोड़ने के क्रम में हमें देश को न्याय देना पड़ेगा। जब न्याय मिलेगा, लोगों को हक मिलेगा, उनके रोजगार मिलेंगे। खाली हाथ बैठ करके साढ़े सात घंटा इस देश का युवा Social Media नहीं चलाएगा, तब कहीं इंसाफ होगा। और उस इंसाफ की तैयारी, तो वह इंसाफ देने की बात करते हैं कौन? राहुल गांधी, उनकी कांग्रेस पार्टी। और किस तरीके से कर सेवा होती है, दिखावा नहीं होता है। राहुल गांधी को लेकर के शंकराचार्य ने बड़ा अच्छा बोला। शंकराचार्य ने जो कहा बड़ा अच्छा, उन्होंने गांधी के लिए कहा कि गांधी जब चंपारण गए और उन्होंने देखा कि जिस घर में वो रुके थे, महिलाएं जब आती थी तो एक साथ नहीं आती थी, अलग-अलग आती थी। जब उन्होंने पूछा क्या वजह है, तो पता चला कि एक साथ क्यों नहीं आती, तो पता चला कि एक ही साड़ी है, उसी को पहन पहन के सब आती है। इस हालत में था। वहीं पर गांधी ने अपने सूट पैंट टाई सबको उतार दिया और उस दिन से गांधी उस आधी अधनंगी लंगोटी में आ गए कि देश को ये देना है। राहुल गांधी को भी लेकर जब लोग कहते हैं कि ये टी शर्ट में चला जा रहा है, वो सामान्य सा स्थिति सामान्य तौर पे रखता है, हालांकि उनका हार्ड एंड फास्ट नहीं है, लेकिन उसी दर्द को महसूस करने का है कि सर्दी में लोग कैसे महसूस करते हैं, गर्मी में कैसे हो। यही सत्य है, इस सत्य को समझने की जरूरत है। तो दर्द को समझने वाला जननायक होता है, सत्ता में बैठकर डींगे हाँकने वाला नहीं। इसलिए फैसला आपको करना है कि सत्ता में बैठकर डींगे हाँकना, झूठ बोलना, मक्कारी करना, उसके साथ आप जाएंगे या जो आपको न्याय दिलाने की बात करता हो, सामाजिक समरसता की बात करता हो, आपके लिए लड़ता हो, उसके साथ जाना है। फैसला आपको करना है, क्योंकि ये अहम मौका है। और अब तो सबने कह दिया है कि यदि 2024 में आपने मोदी को नहीं हराया तो लोकतंत्र नाम की चिड़िया मर जाएगी। जय।